एक वेक्ती आये मेरे पास और वो बोले कि एक साल से काफी लॉस हो रहा है अंकित जी, SIP तो मैं करे जा रहा हूँ, डिसिप्लिन वे में लेकिन लॉस बहुत जादा देखने को मिल रहा है तो मैंने सोचा कि उना सब को यहाँ पर इसका सॉलूशन दिया जाए बहुत सारे लोग हमारे साथ नया अभी जुड़े 2016 के बाद में जिनको यहाँ पर काफी जादा डिप्रेशन हो गया है कि मार्केट इतना जादा गिर रहा है वो यहाँ पर लॉस सहे जा रहे हैं, ऐसा वैसा जाने कैसा रास्ता खोज रहे हैं कि मार्केट से यहाँ पर निकल कितने समय में आपकी SIP negative से positive हो जाती है और कितने समय में आपको boom देखने को मिलते हैं और कैसे आप मोटा पैसा यहाँ पर बना सकते हैं, सारी की सारी बात होगी, बात होगी, मुह से नहीं बात होगी, data के साथ, facts के साथ, analysis के साथ, research के साथ जो मैं आपके लिए लेकर आगय और आप इसे लाखो करोड रूपे बना सकते हैं अपने investing को लेकर, तो नमस्कार रंकित और आप है market master में तो हमारी research study को यहाँ पर चालू करते हैं, सबसे पहले माल लेते कि रवी जी थे, जिन्होंने यहाँ पर SIP करने की सोची 2007 का वो समय था, 2007 जन्वरी में उन्होंने सोचा कि वो 5000 की SIP को यहाँ पर चालू करते हैं, और हर मैने 5000 रुपे देने लगे, तो सबसे पहले आप यह यहाँ पर देखोगे कि जन्वरी को उन्होंने 5000 रुपे दिया, investment amount 5000 और उसकी market value भी 5000 रही, उसके बाद फरवरी में उन्होंने 5000 और एड किया, तो यह 5 और यह 5 मिलके उसकी investment amount 10,000 हो गई, दो मैने में और उस 2000 की market value, जब market बढ़ा, तो यहाँ पर 10,109 पे आ गई, तो रव 5000 अगर multiply तो उनकी investment amount 25,000 थी और market value उनका यहाँ पर 25,000 से बढ़के 26,000 हो गया, जैसे जैसे वो पैसा डालने लगे, उनकी market value यहाँ पर बढ़ते गई, उनकी price यहाँ पर बढ़ते गई, जून में 30,000 उनके बन गया यहाँ पर 32,000, उनको यहाँ पर फायदा हुआ, ऐसे ही वो यहाँ पर अपनी SIP को continue किया उन्होंने, नवे मैंने September में उन्होंने 5000 और डाले SIP में, उनकी यहाँ पर investment value जो थी, investment वो यहाँ पर 45,000 हुई, और उस 45,000 की value उस समय 50,000 पहुच गई, क्योंकि market बढ़ रहा था, उसके बाद October में उन्होंने 5000 और डाला, तो यह 45,000 में उन्होंने 50,000 और डाला 5000, तो यह हो गए उनकी 50,000 और इस 50,000 की market value उनकी पहुच गई यहाँ पर 60,000, तो उन्होंने जो जन्वरी से सफर शुरू किया था, जन्वरी से लेके October तक के सफर में, उन्होंने 50,000 डाले यहाँ पर 10 मेहने में, और उस 50,000 की value 60,000 तक यहाँ पर केस को हम यहाँ पर समझ गए कि क्या चीज क्या यूज हो रही है, आप थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, रवी जी ने आपर 1 जन्वरी 2007 से अपनी S.I.P. चालू करी, जिनको वो आगे बढ़ाते हुए लेकर चले गए, 1 सेप्टेमबर 2018 तक, 2008 तक, सॉरी, non-stop गया, यहने क अगर आप जोड़ोगे तो यहाँ पर जन्वरी से दिसंबर 12 और जन्वरी से सेप्टेमबर 9, यहने कि कुछ 21 महने तक उन्होंने अपनी S.I.P. को continue किया, discipline way में, multiply करोगे 5000, यहने कि जो investment amount उनका है, वो 1,05,000 उन्होंने जमा कर दिया, अब यह पैसा जो है, यह market में लग था हर मैंने 5000, तो उनकी market value जो थी, वो यहाँ पर 1,6,181 हो गई, तो अभी तक रवी जी का S.I.P. बहुत smooth way में चल रहा था, उनको S.I.P. से आपर कोई दिक्कत नहीं थी, market से कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि उनके पैसे आपर बन रहे थे, लेकिन अब यहाँ से जादा profit में बैठे हुए थे, यह हमारा case 1 था, उसके बाद वो अपनी S.I.P. को discipline में continue करते गए, और 2 March 2009 को जब उन्होंने अपनी देखा portfolio 5,000 की S.I.P. वो दिया उन्होंने, तब उनने figure out किया कि उनका जो investment है, वो तो 1,35,000 का यहाँ पर चला गिया है, लेकिन वो 1,35,000 उनके market value यहाँ पर 94,000, 94,000 रुपय हो गई, यहने कि उनका 40,000 के आसपास का यहाँ पर loss आ गया, और वो यहाँ पर अब सोचना लगे कि अब mutual fund में क्या किया जाए, क्योंकि इतना बड़ा यहाँ पर loss आ गया, अब इस 5,000 की S.I.P. को continue करे, या फिर वो यहाँ से अपना पैसे लेकि यहाँ से निकल जाए, और बोले कि mutual fund तो एक बेकार चीज है, तो रवी जी ने यहाँ पर काफी कोशिश की और काफी चीजों को समझा, जब उनका यहाँ पर एक लाब 35,000, 94,000 हो गया, यहाँ पर 94,000, 40,000 का loss उन्होंने अब्सॉर्ब किया, तो उन्होंने कि क्यों ना, मैं थोड़े दिन और continue करके देखता हूँ, 5-6 मैंने, अगर नहीं cover होता है, तो फिर वो exit कर देंगे, तो उन्होंने काफी surprising fact देखा, यह सिर्फ 2 मैने में, मार्च के बाद, अप्रेल, और अप्रेल के बाद, माई, सिर्फ 2 मैने में, उन्होंने 55,000 और डाले तो क्या change दिखा, यही तो दिखा, case 3 जिसको हम बोलेंगे, उनको ये change दिखा कि उनके 94,000, सिर्फ 2 मैने में, 1,440,000 हो गए, क्याने कि लगभग उनको 46,000, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 2 मैने में ही उन्होंने यहाँ पर cover कर लिए, लेकिन वो अभी भी यहाँ पर loss में थ SIP और बढ़ाई अपनी, और माई के बाद, जून में जब उनकी SIP की date आई, तो उन्होंने 5,000 एड किये, किसमें एड किये भई, 1,45,000 में, तो उनकी जो invested amount थी, वो कित्ती हो गई, 1,50,000, अब यह 1,50,000 तो उन्होंने डाल दिये थे, लेकिन अब वो अपने life में सबसे ज खुश हुए, क्या देखके खुश हुए, market value देखके खुश हुए, उनकी SIP जो काफी समय से loss में चल रही थी, उनको 40-50,000 का loss हो रहा था, उसके बाद उन्होंने देखा कि SIP में sudden increase आया, लेकिन अभी भी वो loss में थे 5000 के, लेकिन सिर्फ एक मेहने में, सिर्फ 30 दिनों में ऐसा क्या बदला, कि 1,50,000 उनके यहां पर, जो 1,45,000 थे इससे पहले, वो 1,40,000 थे, वो 1,50,000 सिर्फ एक मेहने में, उनकी market value 1,79,000 हो गई यहां पर, यानि कि 40,000 का और increase देखने को मिला, किस पे मिला, सिर्फ 5,000 की SIP पे, तो वो अपने life में सोचे कि, अगर वो यहां पर exit करते, 94 का loss लेके, 94,000 की amount लेके, तो वो उनकी life की सबसे बड़ी गलती होती, क्योंकि उसके बाद, उन्होंने यहां पर, almost उस पैसे को, सिर्फ और सिर्फ, एक और दो, लगभग, दो से तीन महनों में, डबल कर लिया था, यही तो market है, और इसी को तो हम बोलते है, magic of compounding, जो लोग यहां पर नहीं समझते हैं, कब होता है, कैसे होता है, कोई नहीं जानता, लेकिन ऐसे ही हो जाता है, सारी study का मैं यहां पर conclusion दूँगा, तो आप ध्यान से आपर सुनियेगा, जो रवी जी थे, जिन्होंने अपनी S यहां पर चालू कराई थी, उन्होंने figure out किया, कि यहां पर June 2, January 2007 से लेके 2, July 2008 तक, यहनि कि अगर आप महने के हिसाब में देखोगे, तो 12 प्लस 9 लग भग, 18-19 महने, 19 महने तक उनकी SIP यहां पर positive गई, positive गई यहां पर, उनकी SIP positive में था, उसके बाद उन्होंने figure out किया, कि 2, August 2008 से market गिरना चालू हुआ, हम सब जानते हैं कौन सा समय था, यहां पर 2008 का समय था, 2, May 2009 तक market गिरा, और इनकी SIP negative में हो गई, negative में, पूरी SIP negative में थी, तो अगर आप महना count करोगे, तो लगभग यहां पर आता है, 10 महना, यहनि कि अगर आप research wise देखोगे, तो 10 से 12 मह इनकी SIP लगतार, बीच में एक दोर आया crisis में कि 10 से 12 महने इनकी SIP लगतार, यहां पर negative zone में चले गई थी, लेकिन उसके बाद क्या कमाल होता है, कि सिर्फ 2 जून, अगले ही महने, जब इनकी SIP negative जा रही थी, अगले ही महने से, यहां पर boom चालू होता है, 2009 से लेकर, और ज जब तक इन्होंने SIP किया, इनकी SIP एक भी बार negative नहीं गई, जब तक इन्होंने SIP किया, हमारे case में हमने 2011 तक लिया है, तो 2011 तक इन्होंने SIP चालू किया, एक भी SIP इनकी यहां पर negative में नहीं गई, एक भी पार पैसा यहां पर negative में नहीं हुआ, पैसा लगातार बनते च चालू हो गया और जैसे ही compounding चालू हुआ फिर इनोंने कभी life में यहाँ पर पीछे मुड़ कर नहीं देखा और मैंने जो भी यहाँ पर research करी उसके उपर मैं आपको एक बार बता लेता हूँ ताकि आप यहाँ पर खुद से जो data facts है वो आप check कर सको हमने आपर research करी कि रवी जी 2007 से अपनी SIP चालू करते है 5000 की amount लेकर चालू करते कितने की 5000 की SIP यहाँ पर चालू करते, कब तक यहाँ पर 2011 तक यहाँ पर चालू करते किस fund में चालू करते तो मैं fund आपको बताया नहीं था शुरू मैं fund का नाम था यहाँ पर जो हमने लिए HDFC Top 100 fund, HDFC Top 100 fund, इसके साथ साथ अगर आप Nifty भी देखो कि उसके साथ साथ, तो Nifty भी यहाँ पर 10-12 महने में ही positive आया है, तो fund का इतना matter यहाँ पर है नहीं हमारी analysis में मैंने आपको 2008 दिखाया, क्यों 2008 दिखाया क्यों 2008 माना जाता है कि सबसे बड़ी यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है, ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ यहाँ पर एक ही research किया हूँ, मैंने इसके उपर यहाँ पर और भी detail में research किया है, जहाँ पर हमने पूरे 25 साल का data निकाला है है, पूरे 25 साल की गिरावट को यहाँ पर analyze किया है, जहाँ पर हम देखे थे 2008 का dot com bubble हम देखे थे केतन पारिक उसमें हुआ था, 2011, 2013 का हमने same ऐसे example निकाला है, SIP के थुरू कि क्या वहाँ पर condition आ रहा है, तो जो result सामने आया है, जो result हमारे सामने आया है, मेरे सामने है, जो मैंने analyze किया है, कि कोई भी SIP को negative में positive होने में, और सबसे बड़ा boom वहाँ से शुरू होने में लग जाते हैं, 12 से 15 मेहने, कितने लगते हैं, 12 से 15 मेहने, तो आप यहाँ पर expect कर सकते हैं, कि 12 से 15 मेहने के बाद आपकी SIP negative से यहाँ पर positive में आ जाएगी जो point में आपको figure out कराना चाहता हूँ, वो point यह है कि कोई भी random mutual fund आप expect कर सकते होगी 5 साल में यह almost double हो जाते हैं क्या हो जाते है, almost double even if the correction is very deep अगर correction बहुत जादा deep होता है जैसे 2008 का case था, वहाँ पर भी आप expect कर सकते होगी 5 साल में आपके पैसे 2 गुना होना तै, फरक बस यह है कि आप उस समय hold करो जब आपका बहुत जादा नुकसान हो रहा हो, गर आप वहाँ से बेच का निकल गए तो आपको सबसे बड़ा नुकसान देखने को और उनकी जो amount बनी SIP value वो 4,6,000 के आसपास बन गई, जहां पर उनको 26% का यहां पर return देखने को मिला, कितना percent return देखने को मिला, 26% का return, लेकिन एक समय ऐसा था जब उनकी SIP negative में चले गई थी, उनका return जो था 15 मेंने का wait करेंगे और 100% मैं आपको बता रहा हूँ, 100% accuracy के साथ चीजे बताता हूँ, कि 12 से 15 मेंने के बाद आपकी SIP negative से positive में आ जाएगी, ऐसा मैं नहीं, ऐसा आपको history बताती है, अब आप बोलोगे अंकीत जी, आप तो history बता रहे हो, history तो होती है तूटने के लिए, लेकिन आप दो चीज figure out करिये और मेरी बात को याद रखेगा, पहली बात की history हमेशा नहीं तूटती है, 10 में से 9 बार ऐसा होता है कि history repeat यहाँ पर हो जाती है, और history यहाँ पर तूटती नहीं है, और दूसरी चीज़ अगर history तूट भी जाती है, तो बढ़े बहुत बढ़े margin से नहीं तूटती है, है ना, बोलने का क्या मतलब है, चलिए हम cricket के दुनिया में आपको लेकर चलता हूँ, थोड़ा सा रिलाक्स कराता हूँ, बहुत पैनिक होगे, आप यहाँ पर यह सारी डाटा और अनलिसिस देखके, सचीन तेंदुलकर ने आपर सौ शतक बनाए है, सौ संचुरी बनाए है, वो हिस्ट्री बोला जाता था कि अभी तूटेगा नहीं, विराट कोली आ गए, लेकिन आप बोला जा रहा है कि विराट कोली जो है, यह सौ संचुरी का रिकॉर्ड तोड़ देंगे, चलिए तोड़ देंगे, लेकिन जब उनका रिटार्मेंट होगा, जब वो देखने को मिलेगा, सबकी SIP नेगेटिव में है, कोई बात नहीं है, 12-15 मैंने रुको, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, 15 के जगा ठारा होगा, लेकिन उससे ज़्यादा यहाँ पर नहीं जाएगा, तो आप यहाँ पर पैनिक ना होई है, पूरे मोटिवेशन के मुझे कमेंट करके जरूर बताओ, वीडियो लंबा हो गया, और मेरे भी यहाँ पर पसीने चुट गया है, इसी चल रहे है उसके बाद भी, तो आप मुझे बता देना कैसा लगा, लाइक जरूर से कर देना, काफी मैनत यहाँ पर किया हूँ आपके लिए, तो लाइक यहा 15,000, 20,000 रुप है फालतू में लेते रहते हैं, यह सारी रिसे आपको फ्री देखने को मिलेगा, अगर आप मेरे फैमली का हिस्ता नहीं बने तो नीचे जोईन बटन को बागे मारी छोटी सी फैमली का हिस्ता भी बन सकते हैं, फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही आप से जल्दी ही क्या बोल रहे हो ठक है अरे ऐसे वीडियो से बहुत मोटिवेशन मिलता है अभी मैं बूस्ट अपू बहुत अभी बोलो तो एक और वीडियो बना रहते हैं